वेलकम तो दिट्टरा टेग्नेल क्लासर्स तो चलिए पढ़ते हैं आर्सिसी ट्रॉइं का दूसरा चैप्र बीम बीम में आपको तीन तरह की बीम पढ़ने हैं केवल और केवल टेंशन जोन में बार प्रोवाइड करते हैं जब हम किसी आर्सिसी स्ट्रक्चर के केवल और केवल टेंशन जोन में हम बार्स प्रोवाइड करते हैं तो उसकों क्या करते हैं सिंग्ली रिंपोस्ट वीम नहीं महीं और आपता ह bisschen से चलेगे यह कि यहां पर नाम से स्क्मेत सilosate टा tam क्यों सई। मोसकं क्यों दिया है में एंसे सब्स similarity कि अगछिक के साथ सुछ। को हैं झूट इसमे किस्या की मिल लेक्व और शॉंख में रॉइप सब्सक्राइब कर दिया हुआ है ! कि यहां पे हमें यह लिखा है MN reinforcement कुछ ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि Tension zone में इतना reinforcement रिया गया है एक ही reinforcement data दिया है horses in लिये reinforcement सबसे पहले हैे clear span clarify पारामे से पहले आप अपने ड्राइंशीट ले एक स्केल जरूर ले लेज़ेगा जिसे आपको ड्राइंब बिराना एजी हूँ 3.5 मिटर का अच्छा से स्केल लेके ड्राइब कर लेजेगा 3.5 मिटर का इसमान है उसका जो बेरिंग मतलब कितनी दूर तक यह बीम को सहराएं। जिस पर डिबार होगा घ्लग जोड adviser की डिवार पर क्या कर देहिए। यह टिका हुआ है सेहरा है तो हम क्या करते हैं पहले एक बीम बना जबते है यह तो उंको पते हैं का इसमान 3.5 मीटर है जो बीम का विट्थ और डेफ्थ है विट्थ तिया है 220 में और ओवर ओर डेफ्थ यहां दिया है दी इसका टूँ ढ़िए करेंगे जो डेफ्थ है अभी तो उंको इसकी विट्थ दिखेगी नहीं चक्टक हम इसका प्रॉस सेक्षिं नहीं करेंगे नहीं दिखाये नहीं तो हमारा जो डेफ्थ है इसको हम क्या करेंगे डेफ्थ को मैजर कर लेए तो 300 mm को एक स्टेवल स्के लेकर आप क्या करिएगा भी ड्रा कर लिजएगा तो हम यह माल लगता है यह तीन सब्सक्राइब 3.5 मिटर का हमारा स्पान है और यह जो डेट है वह हमारे कितना है 300 mm का अब नीचे जो बॉल है वो कितने कि है 200 mm कि यह बेरिंग इसकी कितनी है 200 mm अब पता नहीं वाल इतनी लंगी है तो में क्या क्या वाल को ब्रेक कर दिया अब ओवराल डेप्ट अब हमको रिंफोर्स्मेंट प्रवाइड करनी है तो जो में रिंफोर्स्मेंट होती है वो ओवरार डेप्ट से क्या होती है उससे कुछ दूरी पे लगाए जाती है जिसको हम क्या करते है clear cover जिसको हम क्या करते है clear cover कि इसको हम 20 mm जोड़ करें जन्रली तो हम यहां पे भी करेंगे 40 mm की दूरी पंटा करेंगे और इधार से 20 mm की दूरी करें हम में रिंफोर्स्मेंट बना लेंगे इस ताइब में हमारे कहें 20 mm और यह हमारे कहें standard hook 90 डेग्रेकर यह जो मिने side में किया हुआ यह क्या है standard hook बार को क्या किया गया है side में बोर्ट दिया गया है तो यहां से clear cover 40 mm यहां से end cover 20 mm यह हमारा में रिंफोर्स्मेंट बन गया अब में रिंफोर्स्मेंट पांच बार था तो यहां पर इस time पांचो बार एक दुसरे के साथ सिधाई में एक दो तीन चार पांच करके लगे हुए होते हैं अब है हमारा hanger बार hanger bar को ही anchor bar भी का जाता है यानि लटकाने वाले चार या बादने वाले चार जो भी आप बोड़ें बस आप पांच बार पांच नंबर और बार के लिए आप क्या करते सकते हैं इस लाइं को डाइक कर सकते हैं और यहां पर दो बार है hanger bar या hanger bar उसको भी हम क्या करेंगे यहां पर जार यह लगा लें आप अगले करे अब हमारा क्या है हमें इस टिरप्स लगाने हैं अब पिश्छी फ्लास में हमने इस टिरप में नहीं पताया था इस टिरप का जो डाया होता वो सिक्स एमम से सिक्स्टीन में तक तक यूज़ किया जाता है और जनरली 6, 8, 10 में से लिए ज़्यादा अप्लाइ किया जाता है तो वर्टिकल स्टेरप में आ जाते हैं तो 6 mm का है 6 mm का वर्टिकल स्टेरप है और 200 mm की दूरी पर क्या किया गया है इसको लगाए गया कि सेंटर टू सेंटर दूरी के रिखनी है 200जच किया करेंगे पहले 6 mm की दूरी पर सुरि दूस कि क्या करेंगे बार लगाएगे Scout हर 200 mm की दूरी के सब स्केल से आपको बनाना है हर 200 mm की दूरी पर अका करेंगे ऐसे वर्टिकल स्टेरप लगाते चल जाएंगे हुआ है हम नहीं लगाएंगी तो क्या होगा नहीं लगाएंगे तो i figur में लोगा तो क्या होगा इसमें डाइगोनल क्रैक्स आजाएंगे कि जो मेरे वर्टील फस्वरी फिट को होता है इसको पर दोनों साइट से आप सभी को विस्बल हो रहा होगा कि हम क्या कि इसको बेंट अप कर दी कुछ इस तरह से हम क्या कि इसको 45 डिग्री पर यह जो एंगल ने यहां पर यह कितना कि 45 45 डिग्री पर यह क्या कि इसको बेंट कर दी मतलब यह जो दूसरा और चौथा वाला बार हивается basis तरह आपको दिखाई देगा यानि किलम सामधी से देखेंगे कि सेंटर आफ सपोर्ट का सेंटर है यह जो 200 mm का हमारा गॉल है उसका सेंटर यानि कि 100 mm और हमारा जो लेंद्ध अब हो कितना है 3.5 3.5 मीटर यहां आपने clear response L लिखा हुआ है और यहां small L है यह चीज़ नौट किजएगा यानि कि जो small L है वो क्या होता है effective length होता है और effective length हमारा कैसे है निकाला जाता है L plus bearing L plus bearing हम क्या करते है effective length ही जाता है तो 3.5 है तो और यह कितना हो गया कि दो सब्सक्राइब करने के बार जो भी दूरी आती है तो हम क्या करेंगे इसके सेंटर आफ सपोर्ट से उतनी दूरी यानि L by 7 की दूरी पर चले जाएंगे जो भी आता है आपका value L by 7 की दूरी पर चले आएंगे और वहां से क्या करेंगे 45 डिग्री पर एक लाइन कड़ा करके इसको क्या करेंगे तुछ इस तरह हम डार्क कर देएंगे और इसको भी दिखाएंगे कि यह 45 डिग्री पर हमारा क्या में बार बेंट अ कुगा है इस साइट से भी हम यही कां करेंगे एल वाई सेवन की दूरी पर हम इसको बेंट अप कर देंगे जैसे के बेंट में दिखाया था यानि दूसरा और जो जौथा बार है वो क्या होगा बेंट अपो के उपर चला जाए यानि इस टैम यहां पर एंकल बार तो है यह दो नंबर और यहां का दूसरा और जौथा बार भी उपर है अब हम खुड़ा से सारा डामेंशन यहां पर क्लियर कर देंगे सब्सक्राइब करेंगे और फिल यह 200 mm का है यह वारा क्या है में रिंपोर्शमेंट यह कितना है पांच वार है और वह कितने कार्ड बारा है अटाया करेंगे पांच बार जगाया है वर्टिकल स्टिरप्स को कैसे रिप्रेजेंट करके वह भी मार को बता रहे है ऐसे ऐसे मितलब जितना बार रस्ट्रप क्या करेंगी एलो ऐसे लग रहे हैं उसकी बाद आप ऐसे लाएंगे फिर आप लिखेंगे वर्टिकल स्टिरप्स 6 mm डाया या लिखते जगा टू लेजे इसे के साथ मिल गारका पर नहीं नहीं तो टू हंड़र्ड अम सेंटर टू सेंटर अबर अबर आल थिकनेस नहीं क्या करेंगे जो ड़क्त है विल्टी वहां क्या करेंगे आपर रेप्रेजेंट कर देगा यह लिए पिक्ति है थी हंडर्ड एलोग अल्मोस्ट अमने इसमें सारी नेमिंग कर दी चाय टॉप इसमें क्लियर कवर भी लिख सकते हैं और यह हमारा एंड कवर बो कितना है टॉंटी एवन कि स्लंगी सेक्शन यानए लंबाई वाला तक न सक्षेन यू छो ता इसको वे का सब्सरी थृर्ट हो दिकांग तो हमें कैसा पार दिखाई लिगा है कि वर्टिकल स्टरफ यह सारी लगियं हुआ है तो हम चलते हैं साट क्रॉस सेक्ष्श्ण लाने, हम देखेंगे हमें अब इसका width दिखा रहेगा कि यह जो rectangle shape है मों को क्रॉस सेक्षिन में कैसे दिखा दिखा देगा डेप्ट यह होगा हम क्या करेंगे जो इसका विट है 227 उसको हम यहां पर मेज़र कर लेंगे और इसके बराबर के डेप्ट पर अब इसका क्रॉस सेख्षन है इक चीज़ और समझने की बहुत कि यहां कि क्रॉस सेक्षन वा दो जबहाई से पूछा चाहिए कि क्रॉस एक्षन अब सपोर्ट के जिस भी मिल जो क्रॉक सीक्षिन उसको सपोर्ट पे बनाईए और एक बार मिड़ स्पान पर बनाएं रहा है लग्र दोनों बताएंगे एक बार स्वेट एक सब्सक्राइब बनाते हैं सब्सक्राब थोड़े सबहज़ा है कि सपोर्ट पर क्या होगा अब हम यहां से क्या करेंगे बढ़िका स्टेर पो भी बना लेंगे जब पहले में डिस्पान पर चलते हैं एक्स एक्सटेस तो पहले हम मिल्डी स्पान का बनाता है क्रॉस सेक्षिन एट मिड़ स्पान कि बीचों बीच में सेक्षिन काटेंगे तो हमें क्या दुखेंगा है तो यह वीम के विट है 220 एमन और यह वर्टिकल बीच में क्या है कि जो पांचों बार हो नीचे ही और दो आपकर अपर है जैसा कि नॉर्मल हमको पहले सही पता था कि पांचों बार नीचे दो बार दो आपकर आपकर है तो यहां क्या करेंगे पहले एंकर बार और दूसरा एंकर बार मतलब सारे वर्टिकल सिर्प को क्या करने के लिए बांदे रखने के लिए और नीचे वारे कितने हैं पांच बार पांच चरह तो कुछ इस तरह का वारा में पांच बार नीचे दो बार उपर क्योंकि सारे पार कहां लगते हैं टेंशन जोन और नीचे की और कंप्रेशन जोन ऊपल की तो हमारा इस तरह हमारा क्या हो गया और यह क्लियर कबर ही है कि चालेसमिंट चालू करफ तो यह हमारा स्ट्षण के में डिस पान हो गया कि जाहे तुलिके सेक्षण एड मिडिस पान या सेक्षण एड एकस एकसदेस आहने में। हमें उस्पान पे स्चुन बना लिया अब हम जानेंगे की सब्पोर्ट पे कैसे सब्सक्राइब हम सब्सक्रास सब्सक्रड था है सब्सक्राइब क्यों कुछ सब्सक्राइब nie और हम अब देखने के कोशिप करने तो हमें कितने बार भी तब निचे की आपक पुम-ठीज़ीन करने सब कर depressed। आप यानि चाहिए जो 5 ह्याक्ति साकुष। की उसको ने क्या कर दिया बैंट पर कर दिया। तो यह दोरो बार के होगे, उपर की और चले गया, बस इसमें यही चीज ध्यान रखने की थी, कि दो बार पहले सही उपर बेंट अपोगे चले गया है, और बाकी के जो तीन बाह थीन चड़े, वो नीचे की होगे, पहली तीसरी और पांच भी और दूसरी और चॉपिंग हा तो यह हमारा था सिंगली रेंपोस्ट बीम का ड्रॉइंग, तो अगर वीडियो अच्छी लगे हो, आपको समझ में आ, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर दीजे, थैंक यू